Hello everyone, welcome back to our YouTube channel, Mr. Gyan तो finally जो station choice की option थी वो 21st July को राद 12 बजे तक थी तो काफी सारे जो student थे उन्होंने वहाँ पर apply कर दिया था बट कुछ students को problem आ रहे थी तो जिसके काराण उनकी तरफ से जो help नहीं नमबर हैं वहाँ पर बार बार contact किया गया था तो जिसके कराराण उनकी तरफ से अब इस जो last date थी 21st July को extend कर दिया गया है तो अब आप 25 जुलाई तक जो station choice की option है उसको apply कर सकते हैं तो इनकी जो official website है वहाँ पर अभी ये update नहीं है तो मैंने शाम को live stream video में काफी सारी जो student थे उनसे live chat किया था तो उनको वहाँ पर मैंने share भी की थी जो letter थी society की तरफ से जारी किया गया है जिसमें date extent के बारे में भी बताया गया है तो वहाँ पर मैंने clear किया था कि जो letter है वहाँ पर इनकी official website पर अभी तक upload नहीं की गए है बट वो सभी groups में available हो चुकी है तो जल्दी इनकी website पर भी upload कर दी जाएगी तो मैंने इनके help line number पर भी call की थी तो वहाँ से भी मैंने confirm किया है कि जो station choice की last day को extend करके 25 July कर दिया गया है तो आज की studio में मैं आपको बताने वाला हूँ कि station choice के बाद next process क्या होगा आपको क्या करना होगा admission कब start होगी तो वैसे तो मैंने live stream में भी काफी सारे बातें बताई हैं बट वहाँ पर voice problem के करण कुछ बातें हो सकता हैं आपको clear सुना ही ना दे या जो कुछ doubts हैं वो आपक बता हूँ कि जो letter है वो कौन सी letter है जहां पर date को stand किया गया है वो आपको मैं दिखा देता हूँ तो आप यहां पर दे सकते हैं कि जो society की तरफ से आज public notes जारी किया गया तो यहां पर उने बताया है कि पहले 21 July last date थी station or stream choice करने की बट काफी सारे जो student थे उनको station or stream choice करने में problems आ रही थी जिसके करण कि जो last date को extend कर दिया गया है तो अब यह जो last date है वो 25 July 2022 है तो आप रात को 12 बजे तक station or stream की choice कर सकते हैं तो यह कुछ letter है जो आज society की तरफ से जारी किया गया है तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कब आपकी जो next process अब क्या होगा कब आपकी जो list आएगी कौन सी list आएगी counseling होगी या नहीं होगी तो merit list अब दुबारा आएगी या नहीं आ करता हूँ कि आपकी जो counseling होगी या नहीं होगी तो मैंने confirm किया है तो आपकी जो counseling है वो अब नहीं होगी यह जो सारा process है online process था जो station choice करने कर यह जो process है online तो यही आपकी online counseling है तो इस online counseling में आपकी तरफ से जो station choice कर लिए है तो उमीद करता हूँ कि सारे जो students है नहीं station choice कर लिया होगा अगर आपने अभी तक station choice नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए क्योंकि station choice का मतलब है कि आप meritorious school में admission लेना चाते हैं तो अगर आप station choice फिल नहीं करेंगे तो आपको meritorious school में admission नहीं मिलेगी आपके अगर 80 plus 90 plus 70 plus marks है और आप station choice नहीं करते हैं तो आपको admission नहीं मिलेगी meritorious school में तो इससे क्या होगा कि जो waiting list वाले होंगे उन students को मौका मिल जाएगा तो वो station choice कर लिया है उन्होंने तो उनको admission के एक मौका मिल जाएगा तो अब मैं बात करता हूँ कि अगर counseling नहीं होगी तो next क्या होगा तो अब आपकी जो station आपने choice कर लिया है तो उसकी एक selection list आएगी जिसमें आपने jobby station choice की है उसकी एक list आएगी आपका नाम होगा आपके school का नाम होगा उससे आपको clear हो जाएगा कि क student को कौन से school में admission में लिया है तो अगर आपने एक से ज़्यादा school को choice किया है तो अगर पहले वाले school आपके fill हो गए हैं तो next जो schools होगे वो आपको मिल जाएंगे और आपके merit के according ही आपको school की choice मिलेगी तो काफी सारी जो student ही वो चाहते हैं कि जैसे उनकी 60 प्लस हैं या 70 प महाली में पटेयाला में यहां जहां पी वो admission लेना चाहते हैं क्या उनको वहाँ पर admission मिलेगी तो अगर आपका merit list में rank जो ऊपर है तो आपको तो असानी से जो आपके choice का station जो है वो मिल जाएगा तो अगर आप rank में पीछे हैं तो आपको जो station बच जाएंगे वो मिलेंगे तो सबसे पहले तो preference उनको दी जाती है जो merit list में अपर marks पर है अपर है तो 10 schools में हो सकता है कि जो school आप लेना चाते हैं तो वहाँ पर seats complete ना हो तो भी आपको जो station है वो मिल सकता है अब जो counseling वो online हो चुकी है अब आपकी selection list आएगी selection list कब आएगी तो 25 July तक तो आपने apply करना station choice जिन्होंने नहीं apply किया है वो जो रह चुके हैं तो अब 25 July के बाद ही सारी update आएगी तो 25 July के बाद तो जैसे मैंने confirm किया है तो next week आपकी जो selection list है वो आजाएगी जल्द ही तो जो next आपका admission का process है वो जैसी आपकी selection list आजाएगी तो आपको अपने schools पता चल जाएगे त तो तकरीबन अगस्त मंत में ये admission का process जो है वो शिरू हो जाएगा और अगस्त मिड़े तक आपकी जो classes है वो भी start हो जाएगे तो ये सारा जो next process है वो होने वाला है काफी सारे जो student थे वो comment कर रहे थे कि सारा next process क्या है तो इसके इलावाद जो भी कोई नहीं update आएगी वो भी हम आपको जरूर बताएंगे तो काफी सारे जो student है वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल में पहली बार विजट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब केजिएगा